Hello friends, Tech Tridib पर आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आप सब अगर 25,000 के अंदर best camera phone and gaming phone ढूंढ रहे हो तो बिल्कुल सही वीडियो पर आए हो। यहाँ पर मैं फाइव ऐसे फ़ोन के बारे में बताऊंगा जो कि camera phone भी है और gaming phone भी है। तो फ्रेंड्स, 25,000 के अंदर मार्केट में बहुत सारे फ़ोन अवेलेबल है, उनमें से यहाँ पर मैं फाइव फ़ोनों के बारे में बताने वाला हूँ। सो पहला जो फ़ोन है ये है Realme X3 super zoom. So friends, ये फ़ोन 23,999 रुपीज़ में आता है। और फ्रेंड्स, इस फ़ोन की मैं अगर स्पेसिफिकेशन की बात करूँ तो ये फ़ोन 4G के साथ आता है। इसके अंदर आपको 6.6 इंचेस का I P S L C D display देखने को मिलता है। इसी के साथ इस फ़ोन के अंदर आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलता है। और फ्रेंड्स, इस फ़ोन की मैं अगर ओएस की बात करूँ तो इस फ़ोन में आपको एंड्रॉयड 11 के साथ Realme UI 2.0 देखने को मिलता है। इसी के साथ इस फ़ोन के अंदर आपको स्नैपड्रैगन 855 प्लस प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि एक पावरफुल gaming प्रोसेसर भी है। और फ्रेंड्स, इस फ़ोन के अंदर आपको ऑक्टा कोर का CPU and Adreno 640 GPU भी देखने को मिलता है। सो फ्रेंड्स, इस फ़ोन का मैं अगर स्टोरेज और रैम की बात करूँ तो इस फ़ोन में आपको 256 GB का स्टोरेज के साथ 8 GB ram भी देखने को मिलता है। और फ्रेंड्स, इस फ़ोन की मैं अगर कैमरे की बात करूँ तो इस फ़ोन में आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जो कि है sixty four M P plus eight M P plus eight M P plus two M P. इसी के साथ इस फ़ोन के सेल्फी में आपको thirty two M P plus eight M P का कैमरा देखने को मिलता है। और फ्रेंड्स, इस फ़ोन की मैं अगर बैटरी की बात करूँ तो इस फ़ोन में आपको four thousand two hundred M H का non renewable battery thirty watt fast charging के साथ देखने को मिलता है। सो फ्रेंड्स, आइए यहाँ पर जो नेक्स्ट फ़ोन है उसे देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो नेक्स्ट फ़ोन है ये है Samsung Galaxy M forty two five G. तो फ्रेंड्स, इस फ़ोन की मैं अगर प्राइस की बात करूँ तो ये फ़ोन मार्केट में twenty two thousand nine hundred and ninety nine में अवेलेबल है। सो फ्रेंड्स, इस फ़ोन की मैं अगर स्पेसिफिकेशन की बात करूँ तो ये फ़ोन 5G नेटवर्क के साथ आता है और इस फ़ोन के अंदर आपको 6.6 इंचज़ का सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। इसी के साथ इस फ़ोन के अंदर आपको Android 11 plus one U I three point one देखने को मिलता है। इसी के साथ इस फ़ोन के अंदर आपको Snapdragon 750G 5G processor देखने को मिलता है। और फ्रेंड्स, इस फ़ोन के अंदर आपको ऑक्टा कोर का CPU and Adreno 619 GPU भी देखने को मिलता है। सो फ्रेंड्स, इस फ़ोन की मैं अगर स्टोरेज और रैम की बात करूँ तो इस फ़ोन में आपको 8GB ram के साथ 128GB का स्टोरेज देखने को मिलता है। और फ्रेंड्स, इस फ़ोन की मैं अगर कैमरे की बात करूँ तो इस फ़ोन में आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जो कि forty eight M P plus eight M P plus five M P and five M P. इसी के साथ इस फ़ोन का सेल्फी में आपको ट्वेंटी एम पी का कैमरा देखने को मिलता है। सो फ्रेंड्स, इस फ़ोन का मैं अगर बैटरी की बात करूँ तो इस फ़ोन में आपको फाइव थाउजेंड एम एच का नॉन रिमूवेबल बैटरी देखने को मिलता है फिफ्टीन वाट फास्ट चार्जिंग के साथ। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो नेक्स्ट फ़ोन है ये है Xiaomi Mi 11 Lite. So friends, इस फ़ोन का जो मार्केट में प्राइस है ये है twenty three thousand nine hundred and ninety nine. So friends, इस फ़ोन का मैं अगर स्पेसिफिकेशन की बात करूँ तो ये फ़ोन फोर जी के साथ आता है और इस फ़ोन के अंदर आपको 6.55 इंचज़ का AMOLED डिस्प्ले देखने को मिलता है। इसी के साथ इस फ़ोन के अंदर आपको I P fifty three certified dust and flash proof protection देखने को मिलता है।
इसी के साथ इस फ़ोन के अंदर आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का भी प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स, इस फ़ोन की मैं अगर ओएस की बात करूँ तो इस फ़ोन में आपको एंड्रॉयड 11 के साथ एम आई यू आई ट्वेल्व भी देखने को मिलता है। और फ्रेंड्स, इसके साथ आपको स्नैपड्रैगन 732G processor देखने को मिलता है। इसी के साथ इस फ़ोन के अंदर आपको एडिनो 618 जीपीयू देखने को मिलता है, उसके साथ ऑक्टा कोर का सीपीयू भी देखने को मिलता है। सो फ्रेंड्स, इस फ़ोन की मैं अगर स्टोरेज और रैम की बात करूँ तो इस फ़ोन में आपको वन ट्वेंटी एट जी बी का इंटरनल स्टोरेज के साथ 8 जी बी रैम देखने को मिलता है। और फ्रेंड्स, इस फ़ोन की मैं अगर कैमरे की बात करूँ तो इस फ़ोन में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, sixty four M P plus eight M P plus five M P और इसके सेल्फी में आपको सिक्सटीन एम पी का कैमरा देखने को मिलता है। इसी के साथ इस फ़ोन के अंदर आपको four thousand two hundred fifty M H का नॉन रिन्यूएबल बैटरी के साथ 33 वाट का फास्ट चार्जिंग भी देखने को मिलता है। सो फ्रेंड्स, 25,000 के अंदर यहाँ पर जो नेक्स्ट फ़ोन है यह है OnePlus Nord C E five G. So friends, इस फ़ोन का मैं अगर प्राइस की बात करूँ तो इस फ़ोन का जो प्राइस है यह है twenty four thousand nine hundred and ninety nine. तो फ्रेंड्स, इस फ़ोन की मैं अगर स्पेसिफिकेशन की बात करूँ तो इस फ़ोन के अंदर आपको 5G देखने को मिलता है। उसके साथ इस फ़ोन के अंदर आपको 6.43 इंचेस का फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। और फ्रेंड्स, इस फ़ोन के अंदर आपको 98 जेड का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलता है। सो फ्रेंड्स, इस फ़ोन की मैं अगर ओएस की बात करूँ तो इस फ़ोन के अंदर आपको एंड्रॉयड 11 के साथ ऑक्सीजन ओएस 11.0.4.4 देखने को मिलता है। और फ्रेंड्स, इस फ़ोन का मैं अगर कैमरा की बात करूँ तो इसके मेन कैमरा पर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, sixty four M P plus eight M P plus two M P and इसके सेल्फी में आपको सिक्सटीन एम पी का कैमरा देखने को मिलता है। इसी के साथ इस फोन के अंदर आपको Snapdragon seven fifty G five G processor देखने को मिलता है। उसके साथ octa core C P U and Adreno six nineteen G P U भी देखने को मिलता है। और फ्रेंड्स, इस फोन के अंदर आपको वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज के साथ 8 जी बी रैम देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स, इस फोन की मैं अगर बैटरी की बात करूँ तो इस फोन में आपको four thousand five hundred M H का नॉन रिन्यूएबल बैटरी के साथ 30 वाट फास्ट चार्जिंग भी देखने को मिलता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो नेक्स्ट फोन है ये है Vivo V twenty A C. So friends, इस फोन की जो प्राइस है ये है twenty thousand four hundred three. So friends, इस फोन का मैं अगर स्पेसिफिकेशन की बात करूँ तो इस फोन में आपको 4G देखने को मिलता है। इसी के साथ इस फोन के अंदर आपको 6.44 इंचेस का AMOLED डिस्प्ले देखने को मिलता है। इसी के साथ इस फोन के अंदर आपको एंड्रॉइड 10 के साथ फनटच 11 ओएस देखने को मिलता है। और फ्रेंड्स, इस फोन के अंदर आपको स्नैपड्रैगन 665 प्रोसेसर के साथ ऑक्टा कोर की CPU and Adreno 610 GPU भी देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स, इस फोन की मैं अगर स्टोरेज और रैम की बात करूँ तो इस फोन में आपको वन हंड्रेड ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज के साथ 8 जी बी रैम देखने को मिलता है। और फ्रेंड्स, इस फोन की मैं अगर कैमरा की बात करूँ तो इस फोन के मेन कैमरा पर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। यह है forty eight M P plus eight M P plus two M P और इसके सेल्फी में आपको थर्टी टू एम पी का सिंगल कैमरा देखने को मिलता है। सो फ्रेंड्स, इस फोन की मैं अगर बैटरी की बात करूँ तो इस फोन में आपको four thousand one hundred M H का नॉन रिन्यूएबल बैटरी With 33 watt fast charging के साथ देखने को मिलता है। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो यहीं पर ख़त्म होता है। ये फाइव फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन आपको अच्छा लगा comment में ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना और इस वीडियो को एक लाइक कर देना।